Hello guys, welcome to Trade with Arun YouTube channel. दोस्तों आज 26 तारीख है, 26 अक्टूबर है और आज बहुत सी जगह पे आज दशहरा सेलिब्रेट हो रहा है। मेरे यहाँ भी आज ही दशहरा है एक्चुअली में। तो आज दशहरा पे मैं ट्रेड कर रहा था और आज मैंने कुछ मिस्टेक्स की हैं, तो ये वॉइस ओवर वीडियो है। मैं दिन में ट्रेड कर रहा था, एक ट्रेड चार्ट देख के हुई, दूसरी ट्रेड भी चार्ट देख के हुई, लेकिन फिर मैं फॉलोअप नहीं कर पाया। तो आज कुछ लॉस हुआ है मैं आज, लेकिन आज जो मैंने गलती की है, आज आपको मेरा पर्पस सिर्फ लॉस दिखाना नहीं है, लेकिन मेरा पर्पस है कि आज जो मैंने मिस्टेक्स की हैं मैं आज आपके साथ वो शेयर करूं और आप उनसे कुछ सीख पाएँ, क्योंकि ये जनरल एक कैजुअल मिस्टेक्स हैं जो जनरली सभी लोग करते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप मेरी गलती सीखें। आज मैंने थोड़ा सा अपना लॉट साइज भी बढ़ाया, मतलब पॉकेट साइज को इंक्रीज़ किया। जनरली आज जो होता है, जैसे कि आज मैं अपडेट कर लूँ, आज हमने पहले ये पहली ट्रेड ली थी, आज आप देख रहे होंगे, तो ये मैंने अपने प्राइम Telegram पे भी अपडेट कर दी थी कि पच्चीस हज़ार पहले, सबसे पहले एक मैंने अपना देता हूँ कि ग्लोबल सेंटीमेंट क्या है, तो उसके बाद फिर हमने ये अपडेट किया था कि तेईस हज़ार सात सौ का पी सेल करने को बोला था एक सौ अड़तीस पैंतालीस की रेंज में, लेकिन फिर भी एक सौ एक सौ पच्चीस आया। कुछ लोगों का ये ट्रिगर नहीं हुआ, तो मैंने ये लिखा था कि ट्रिगर नहीं हुआ है तो लीव कर दीजिए इस ट्रेड को। फिर अगली ट्रेड हमने दी थी कि पच्चीस हज़ार एक सौ का कॉल सेल करना है एक सौ बावन से एक सौ अट्ठावन की रेंज में, ये ऑर्डर ट्रिगर्ड हुआ था, एस एल दिया था वन एट्टी सेवन और टारगेट एक सौ पच्चीस एक सौ पंद्रह। तो मार्जिन आप देख रहे हैं चार हज़ार करीब लगा था। तो आस्था ट्रेड आपको बेस्ट मार्जिन एक्सपोजर देता है। तो अगर आप इसमें अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आपको लिंक से फ़ायदा होता है क्योंकि हम आपको फिफ्टी रुपीज़ का कैशबैक देते हैं। साथ ही साथ हम अपने प्राइम Telegram चैनल जो भी, उसमें ऐसा नहीं है कि वो कोई पेड ग्रुप है, उसमें मैं जो भी ट्रेड लेता हूँ आपको रियल टाइम अपडेट करता हूँ। तो आपके लिए कुछ अगर आप सीखना चाहें तो वहाँ सीख सकते हैं, लेना चाहें तो वो आप पे डिपेंड करता है, लेकिन ये प्योरली मेरी रिस्क है। तो अगर आप ट्रेड लेते हैं उसमें तो ये आपका रिस्क है, तो आप उस हिसाब से देख लीजिए। मैं ये एस एल प्लेस किया था, मैंने आपको एस एल आपको प्लेस करके दिखाया है, तो एस एल मैंने वन एट्टी सेवन पे प्लेस कर दिया था इसमें। तो ये ट्रेड तो हमारी सही रही, लेकिन हुआ कि आज मैं आपको ओवरऑल अगर समरी बताऊँ आज की, तो आज मैंने क्या किया कि जनरली मेरा जो पॉकेट साइज़ है, आप हमेशा देखिए जब भी आप ट्रेड करें तो आप अपनी एक लिमिट डिफाइन करते हैं कि आज मेरा लॉस इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इस लिमिट से ज़्यादा, क्योंकि वो लॉस मतलब ऐसा होना चाहिए कि उसके कारण आपकी कहीं रात की नींद गायब तो नहीं हो रही, तो उसको बोलते हैं पॉकेट साइज़ लॉस की आज मेरा चलो उत, उतना लॉस हुआ तो मैं खुश रहूँगा कि चलिए कोई इशू नहीं है, ये मेरे पॉकेट साइज़ का है और मैं कल के दिन रिकवर करूँगा। तो आज हुआ क्या है एक्चुअली मेरे साथ कि मैंने अपना पॉकेट साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा लूज़ कर दिया। मतलब एक मेरा जो दिन का एक दिन का लॉस होता है मैक्सिमम मैं मान के चलता हूँ कि पंद्रह सौ दो हज़ार के बीच में होना चाहिए, लेकिन आज हमारा कुछ लॉस अभी आप लास्ट में जब ये वीडियो एंड होगा तो आप देखेंगे तो करीब पच्चीस सौ के आसपास का लॉस है, तो करीब वन पॉइंट फाइव टाइम्स आज मैंने लूज़ किया है। तो अब इसका एक ड्रॉबैक क्या है, क्योंकि कल अब मैं जो ट्रेड करूँगा तो उसमें सिर्फ एक ट्रेड करूँगा और उसमें मेरा एस एल हिट होता है आठ नौ सौ रुपये का, तो फिर मैं ट्रेड नहीं कर पाऊँगा। तो एक तो आप ये रूल बनाइए कि अपना पॉकेट साइज लॉस आप डिफाइन कीजिएगा। जनरली होता है कि हम प्रॉफिट करते हैं, प्रॉफिट करने के बाद जिस दिन हम लॉस करते हैं उस दिन हम बहुत ज़्यादा लॉस कर देते हैं कि पूरा कैपिटल गायब होता है। आज मेरे केस में ऐसा नहीं है, लेकिन मैं जनरली आज का जो सीन था मैं उस हिसाब से आपको बता रहा हूँ कि कोई मार्केट जब आज जैसे फॉल हो रहा था तो फॉल होने के टाइम पे मार्केट में कोई सपोर्ट नहीं होता, और मार्केट जब बढ़ रहा होता है, जब अपने पीक मतलब ऊपर जा रहा होता है तो कोई उसको रेजिस्टेंस नहीं होता है। इस चीज़ को याद रखिए।
तो हुआ क्या कि पहली ट्रेड तो हमारी सही थी, ये कॉल तो हमने ये कॉल शॉर्ट किया था तो ये सही थी, लेकिन फिर हुआ क्या कि मैंने चार्ट देखा, चार्ट पे कहीं ना कहीं आज मुझे बुलिश, मैं बुलिश था मार्केट को लेके, और ग्लोबल भी आज पॉजिटिव टू न्यूट्रल मैंने आपको सुबह ही अपडेट किया था Telegram चैनल में, लेकिन उसके बाद एक पैनिक सेलिंग आ गई और उसके बाद मानिक मार्केट अच्छी तरीके से फॉल होता गया। और दशहरा की वजह से मैं ये सिर्फ मोबाइल में ही ऑब्जर्व कर रहा था और चार्ट देखने के बाद आज दशहरा फंक्शन था तो उस वजह से मैं देख नहीं पाया, तो आज हमारा लॉस हुआ है। तो एक तो ये कि अपना पॉकेट साइज का लॉस डिफाइन कीजिए, आपको उससे ज़्यादा आपको लॉस नहीं करना है किसी भी दिन, क्योंकि ये जो पॉकेट साइज का लॉस होगा वो आपको रिकवर होगा कि आप अगली ट्रेड में या अगले दिन उसको रिकवर कर सकते हैं। अगर आपने पूरा पूरा का पूरा कैपिटल गायब कर दिया एक ट्रेड में या सेवेंटी एट्टी परसेंट, तो फिर बहुत दिक्कत होती, होती है। फिर वो रिकवर करना मतलब फिर वो रिवेंज ट्रेडिंग करनी होती है, और रिवेंज ट्रेडिंग जब भी आप करेंगे मार्केट से आप जीत नहीं सकते, मार्केट सुप्रीम है, इस चीज़ को नोट करिएगा। हो सके, हो सकता है आज का वीडियो बहुत सारे लोगों को अच्छा ना लगे कि मैं पता नहीं क्या ज्ञान दे रहा हूँ, लेकिन ये मैं इसलिए इस वीडियो को लेके आया हूँ कि आज लॉस हुआ है, लॉस को दिखाना मेरा टारगेट नहीं, मेरा मतलब ये है कि आप मेरी गलतियों से कुछ सीख पाएँ, तो वही मेरा एक टारगेट है। तो एक जो हमने ट्रेड ली थी, आप लाइव ट्रेड देख रहे होंगे, एक सौ बावन पे शॉर्ट किया था, एक सौ पैंतालीस चालीस के करीब रेट चल रही है, तो एक सौ अस्सी ये सुबह की ट्रेड थी, मैं सिर्फ वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, आज मेरा ऑफ था। तो उसके बाद फिर हुआ क्या कि आगे मैं बताऊंगा कि होता क्या है। और उसके बाद एक तो लॉट साइज आपको ये डिफाइन करना है कि आपका पॉकेट साइज। दूसरा आज मैंने क्या किया कि अपना जो सेकंड ट्रेड था उसमें मैंने खुद का रूल ब्रेक किया। Telegram पे बिल्कुल सही रहा है कि Telegram पे मैंने जो प्राइम Telegram पे ये ट्रेड दी है ये सक्-, बिल्कुल सक्सेसफुल रही है। जो दूसरी ट्रेड दी थी उसमें एस एल हिट होता है, लेकिन S L hit, S L hit होना चाहिए तो मुझे उसी ट्रेड से एग्जिट कर, कर देना चाहिए। उसमें मैंने रूल ये ब्रेक किया कि मैं चार्ट नहीं देख रहा था और चार्ट बिना देखे मैंने उसको एवरेज आउट किया अपने एस एल की प्राइस पे, और मैंने सोचा कि इससे थोड़ा बहुत लॉस मेरा रिकवर होता है मैं उससे एग्जिट कर जाऊंगा। लेकिन उसके बाद फिर होता क्या है कि मैं मोबाइल को अपने रख लेता हूँ स्क्रीन लाइव स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके, और उसके बाद फिर थोड़ी देर बाद जब देखता हूँ तो करीब पच्चीस छब्बीस सौ का लॉस चल रहा होता है, तो मैं इंस्टेंटली उसको बुक करता हूँ। तो इतना बड़ा लॉस नहीं है कि जनरली पंद्रह सौ से दो हज़ार का अगर एक दिन में लॉस लेता हूँ और फिर आप समझ जाइए कि सात आठ सौ रुपये मैंने एक्स्ट्रा आज लूज़ किए हैं। उस हिसाब से ओवरऑल अगर आप देखेंगे इस मंथ का, अगर आप देखेंगे पाँच अक्टूबर से हम लगातार अपनी लाइव ट्रेड पोस्ट कर रहे हैं तो करीब हमें पंद्रह हज़ार से ज़्यादा का प्रॉफिट हुआ है। और आज हमने पहले, पहला ऐसा मंथ का ऐसा पहला डे है जिसमें हमने थोड़ा सा पच्चीस सौ रुपये के आसपास लूज़ किया है। तो और तो कुल मिला के लास्ट गुरुवार को जो प्रॉफिट हुआ था वो आज हमारा एलैप्स हो गया। तो करीब इस मंथ का जो नेट अगर आप निकालेंगे तो थर्टीन फोर्टीन थाउजेंड एक लॉट से तो थर्टीन फोर्टीन के से ये ऊपर निकला है अभी तक, तो कोई दिक्कत नहीं, हम इसको रिकवर कर लेंगे बस। तो मेरा ये पर्पस है कि आप इससे सीखें कि आपको एक तो पॉकेट साइज अपना ध्यान रखना है कि आप किसी भी दिन लूज़ करें तो इतना ज़्यादा लूज़ ना करने कि आप रात को सो ना पाएँ। दूसरी चीज़, अपना लॉट साइज़ डिफाइन करें, क्योंकि आप अगर स्मॉल ट्रेडर हैं, जैसे कि मैं भी एक स्मॉल ट्रेडर हूँ, मेरा कभी भी कैपिटल अब Astha Trade तो आपको चार हज़ार रुपये में एक लॉट सेल करने के लिए देता है, तो मैं जनरली इसमें पाँच हज़ार रुपये रखता हूँ। जैसे ही प्रॉफिट होता है, इतना डबल प्रॉफिट होता है, जैसे कि मेरा अभी देखेंगे यार इस मंथ के स्टार्टिंग में तो करीब छः हज़ार रुपये डाला था, उससे जाके पंद्रह हज़ार करीब हुआ, तो फिर मैंने वो विड्रॉ किया। तो अभी अगर आप देखेंगे तो छः सात हज़ार मतलब मैं उतना ही रहने देता हूँ कि अभी हमको सीखना है तो हम एक लॉट के साथ ही काम करते हैं। आज मैंने क्या किया, कि थोड़ा आठ दस हज़ार रुपये था तो मैंने उससे सेकंड लॉट को मैंने एवरेज आउट कर दिया थोड़ा सा अपना लॉस कम करने के लिए, लेकिन वो मुझ पर उल्टा पड़ गया और मार्केट और सडन फॉल हो गया और उसकी वजह से पच्चीस सौ रुपये का करीब हमें आज लॉस हुआ है। तो कोई दिक्कत नहीं, हम इस लॉस को जल्दी कवर कर लेंगे। हो सकता है मैं भी कल एक ट्रेड, कल सिर्फ एक ट्रेड करूँगा, अगर पहली ट्रेड में हमें प्रॉफिट होता है, सही रहती है, तो फिर सेकंड ट्रेड पे जाऊँगा। अदरवाइज़ मेरा आज का कोटा तो फुल हो ही गया है और कल के कोटे में से भी फोर्टी परसेंट मैं आज लूज़ कर चुका हूँ, तो कल जो है वो सिक्सटी परसेंट ही बचा है, तो उस हिसाब से हम ट्रेड करेंगे। तो ये सब चीज़ें ऐसी हैं कि आपको सीखने की भी ज़रूरत है और ये सब चीज़ें आपके काम आएंगी अगर आप इसको एडॉप्ट करेंगी तो। दूसरी बात, लॉट साइज आप तभी बढ़ाएं जब आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो या फिर आप उतना लॉस लेने के लिए तैयार हो कि अगर आपके अगेंस्ट में ट्रेड गई तो आप उसको झेल पाएँ। तो अपना लॉट साइज भी आपको डिफाइन करना है। तीसरी चीज़ ये है, ये देखिए हमें करीब उनतीस सौ पचास रुपये के ये इस ट्रेड में लॉस हुआ है, तो करीब पच्चीस सौ का नेट लॉस है। पहली ट्रेड में हम अर्ली एग्जिट कर गए और उसके बाद टोटल जो लॉस है पच्चीस सौ के आसपास है। तो ठीक है, मेरा पॉकेट साइज पंद्रह सौ दो हज़ार का है एक दिन का, तो one point six four times करीब चला गया है। हम कल रिकवर कर लेंगे। Thank you दोस्तों, I hope आपको इससे कुछ सीखने को मिला और जो इशू है कमेंट कीजिएगा। Thank you so much, good day. Exit कर गया मैं उससे।